Good morning students, हम Logarithm की प्रॉपर्टीज़ का अध्ययन कर रहे थे। उसमें जो पहली प्रॉपर्टी का हमने अध्ययन किया वो ये थी कि log 1 की वैल्यू हमेशा ज़ीरो होगी, चाहे बेस वैल्यू कुछ भी हो। बेस वैल्यू कुछ भी हो, log 1 की वैल्यू हमेशा ज़ीरो आएगी। पहली प्रॉपर्टी। दूसरी प्रॉपर्टी में हमने अध्ययन किया, यदि जिसका लॉग ले रहे हैं वो और बेस वैल्यू यदि समान हो, यदि लॉग 10 बेस वैल्यू 10 है तो 1 आएगी। ये देखो दूसरी प्रॉपर्टी क्या थी, जिसका लॉग ले रहे हैं वो और बेस वैल्यू यदि समान है तो उसकी वैल्यू 1 आएगी। जैसे लॉग 10 की वैल्यू बेस 10 पर 1 आएगी, लॉग 100 की वैल्यू बेस 100 पर 1 आएगी। ये दूसरी प्रॉपर्टी थी। तीसरी प्रॉपर्टी जो लॉग की हमने पढ़ी वो थी कुछ भी बेस वैल्यू हो, यदि जिसके लॉग निकाल रहे हैं मल्टीप्लाई में है तो उसको यदि खोल के लिखें तो प्लस की फॉर्म में लिखते हैं। जैसे log x one into x two is equal to log x one plus x two. और ऐसा क्यों लिखते हैं उसका एक्सप्लेनेशन यहाँ नीचे किया गया है। इतना हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। आज हम Logarithm की फोर्थ प्रॉपर्टी का अध्ययन करेंगे, जिसमें है कि log x one minus log x two, यहाँ बेस वैल्यू समान होनी चाहिए, log x one minus log x two is equal to log x one upon x two. पिछली जो प्रॉपर्टी थी उसमें log x one into x two था, यहाँ तो मल्टीप्लाई हो रहा है और यहाँ डिवाइडेशन हो रहा है। यदि डिवाइडेशन में है तो इसको ओपन करके लिखेंगे तो माइनस के फॉर्म में लिखेंगे। ऐसा क्यों लिखते हैं इसको एक्सप्लेन करते हैं, इसको समझते हैं। देखो इसको समझने के लिए हमको कुछ इमेजिन करना पड़ेगा कि log x one is equal to हमने u मान लिया, बेस वैल्यू सेम है a, और log x two is equal to हमने v मान लिया, बेस वैल्यू यहाँ पर भी सेम है। Log x one is equal to u और log x two is equal to v। अब इसको हम पावर की फॉर्म में लिखते हैं तो a की power u is equal to x one और a की power v is equal to x two.
अब हम x1 और x2 को डिवाइडेशन कर देते हैं। x1 upon x two यदि करें तो a की power u is equal to x one upon a की power v upon x two, x one upon x two. अब यदि बेस वैल्यू सेम है, यहाँ पर भी a और यहाँ पर भी a, तो इसको हम माइनस के फॉर्म में लिख देते हैं। इसको हम यूँ लिख सकते हैं a की power u minus v is equal to x one upon x two. अब इसको हम Logarithm फॉर्म में लिखते हैं। लॉग, यदि लॉग के फॉर्म में लिखेंगे तो बेस वैल्यू ये और ये इधर रिप्लेस हो जाएगा, x one upon x two is equal to u minus v. U की वैल्यू क्या ली है लॉग एक्स वन और वी की वैल्यू क्या ली है लॉग एक्स टू, उसको यहाँ पुट कर देंगे तो अपने पास जो रिजल्ट आएगा वो आएगा लॉग ए की x one upon x two is equal to log x one minus log x two. इस तरीके से ये प्रूव हो गया कि जो फोर्थ प्रॉपर्टी है log x one minus x two को log x one upon x two लिख सकते हैं और log x one upon x two को log x one minus x two लिख सकते हैं। पांचवी जो प्रॉपर्टी है लॉग की वो ये है कि लॉग एक्स की पावर एन को हम एन लॉग एक्स लिख सकते हैं, अर्थात ये पावर जंप करके लॉग से पहले आ जाती है। ऐसा क्यों लिखते हैं, इसको एक्सप्लेन करते हैं, इसको समझते हैं कि लॉग की इस वाले फॉर्म को इसमें क्यों लिख देते हैं। देखिए लॉग, इसको भी हमें कुछ इमेजिन करना पड़ेगा कि लॉग बेस ए के ऊपर x की पावर n है इज इक्वल टू मैंने यहाँ y मान लिया। अब इसको मैं पावर की फॉर्म में लिखूँगा तो a की power y is equal to x की पावर n। Okay, अब इस पावर को दोनों तरफ लेफ्ट हैंड साइड में राइट हैंड साइड में पावर को मैं n से डिवाइड कर दूंगा, तो यहाँ मैं लिखूंगा a की power y upon n is equal to x। क्यों कि n by n होगा तो उसकी वैल्यू वन हो जाएगी। P O W E R S powers divide.
by n. तो y upon n is equal to x की पावर n upon n, या लिख सकता हूँ n upon n। तो ये होगा a की power y upon n is equal to x, क्यों n upon n की वैल्यू वन होती है। अब इसको हम लॉग की फॉर्म में लिखेंगे। देखो जब इसको हम लॉग की फॉर्म में लिखेंगे तो ये लिख देंगे हम लॉग बेस वैल्यू a और यहाँ पर क्या आ जाएगी x is equal to y upon n, और ये जो n है इधर शिफ्ट हो जाएगा और यहाँ हम लिख देंगे n log base a पर x, ये आ गया is equal to y, is equal to y. और y is equal to क्या है, ये देखो y is equal to क्या है, ये रहा। तो यहाँ पर y की वैल्यू पुट कर देंगे n log x is equal to log x की पावर n, ये प्रूव हो गया। यानी log x की पावर n को हम n log x लिख सकते हैं और n log x को हम log x की पावर n लिख सकते हैं। अब अगली जो प्रॉपर्टी है log की, सिक्स्थ नंबर की, वो ये है कि log base की power n x is equal to one upon n log base की power x, sorry base x, log a x। यदि यहाँ बेस की पावर n है तो कोई चेंज नहीं होगा, n इधर जंप कर रहा है और वन अपॉन में चेंज कर रहा है। जो पांचवी प्रॉपर्टी थी उसमें जो पावर थी वो x की थी और वो जंप करके इससे पहले आ रहा था, और छठवीं प्रॉपर्टी में जो पावर है ये बेस की पावर है, ये भी जंप करके लॉग से पहले आ रही है लेकिन वन अपॉन में आ रही है। इसको समझते हैं ऐसा क्यों हो जाता है। देखो इसके लिए भी हमको log base a की power n x is equal to हमको y मानना पड़ेगा, ठीक है। अब इसको यदि हम पावर की फॉर्म में लिखें तो a की पावर n और इसकी पावर में आ जाएगा y is equal to x। अब इसको हम यूँ लिख सकते हैं कि a की power n y is equal to x। a की पावर क्या हो गई, n y is equal to x। अब इसका जो ये इक्वेशन हमको, ये इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू, इक्वेशन थ्री जो है इसका डायरेक्ट लॉग, लॉग की फॉर्म में लिखो, ये पावर की फॉर्म में, इसको लॉग की फॉर्म में लिखेंगे तो log बेस वैल्यू ऐसे कैसे, और जो इसका रिजल्ट है यहाँ पर आ जाएगा is equal to N Y. अब ये जो एन है इस एन को इधर की साइड लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट करेंगे तो इसको ये लिखेंगे हम one upon N log one upon N log x is equal to Y. और वाई की वैल्यू क्या है, ये रही इक्वेशन फर्स्ट में जो वाई की वैल्यू है, वाई की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा one upon N log x is equal to log base a की पावर एन एक्स। वाई की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दिए तो ये हमारे पास में प्रूव हो गया। यदि बेस की पावर आ जाए तो उसको वन अपॉन एन में लिखेंगे। इस तरीके से ये लॉग की कुल छः प्रॉपर्टीज का हमने अध्ययन किया। आज की वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम Logarithms की जो एक आध जो प्रॉपर्टी बची हुई है वो और इससे Logarithms से संबंधित कुछ प्रॉब्लम्स का अध्ययन करेंगे।